नंबर टू, उच्च या महाहिमालय या हिमाद्री। हिमालय पर्वत में लघु हिमालय एवं शिवालिक से विशालतम एवं प्राचीनतम उच्च हिमालय है। ये लघु हिमालय के उत्तर में स्थित विशाल सीमांत भ्रंश यानी ग्रेट बाउंड्री फॉल्ट के उत्तर में इसी के समानांतर फैला है। विशाल सीमांत भ्रंश जम्मू कश्मीर से लेकर असोम तक फैला है। इसी भ्रंश में पीर पंजाल श्रेणी और महाहिमालय के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है। महाहिमालय की चोटियाँ वर्ष भर हिमाच्छादित रहती हैं। इसी कारण इस हिमालय को हिमाद्री कहा जाता है। महाहिमालय पश्चिम में सिंधु नदी के मोड़ से लेकर पूरब में ब्रह्मपुत्र नदी के मोड़ तक 2500 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है। ये पर्वत श्रेणी सतत फैली हुई है, जिसमें विश्व की सबसे ऊँची चोटियाँ पाई जाती हैं। इस पर्वत की औसत ऊंचाई 6000 मीटर है। इस पर 14 ऐसे ज्ञात शिखर हैं, जिनकी ऊंचाई 7000 मीटर से अधिक है। एवरेस्ट, जिसे गौरीशंकर, चोमोलुंगमा, सागरमाथा भी कहा जाता है। कंचनजंगा, मकालू, मनसालू, नंगा पर्वत, नामचा बरवा, नंदा देवी, उत्तराखंड की सर्वोच्च चोटी आदि चोटियाँ इसी हिमालय पर स्थित हैं। गंगा यमुना नदियाँ महाहिमालय से ही निकलती हैं। सिंधु, सतलज, कोसी और दिहंग नदियों की संकरी घाटियाँ भी इसी पर्वत पर स्थित हैं। हिमाचल प्रदेश में शिपकीला, जम्मू कश्मीर में बड़ा लाचा दर्रा तथा उत्तराखंड के तीन दर्रे, माना दर्रा, नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा एवं सिक्किम में नाथुला दर्रा आदि दर्रे इसी हिमालय पर हैं। महाहिमालय की चट्टानें काफ़ी प्राचीन, करीब 130 से 140 करोड़ वर्ष पूर्व निर्मित हुई मानी जाती हैं, किंतु पार्श्व प्रदेशों में परतदार और परिवर्तित चट्टानें पाई जाती हैं। विवर्तनिक दृष्टि से यह हिमालय अभी भी सक्रिय और ऊपर उठ रहा है। प्रायः फोल्ड माउंटेन्स में सेडिमेंट्री रॉक्स पाए जाते हैं और महाहिमालय के मध्य crystalline hard rocks and andesitic rocks भी पाए जाते हैं। यूरेशियन प्लेट से टकराव इतना ज़बरदस्त था कि सेडिमेंट्री रॉक्स का क्रशिंग एंड चिपिंग हो गया और क्रिस्टलाइन हार्ड रॉक बन गया। यहाँ पर यह उल्लेखनीय है कि रूस के साइबेरिया से आने वाली ठंडी विंड चाइना को खूब ठंडक देते हुए हमारे हिमालय के बाद आगे भारत की तरफ़ नहीं आ पाती, अर्थात हिमालय इनको रोक लेता है और भारत की तरफ़ आने ही नहीं देता। हमारा देश इन ठंडे विंड की चपेट में आने से बच जाता है।